Hello friends, welcome to EveryExam Trick. दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि national thermal power corporation NTPC में जॉब निकली हुई थी। इसमें जो है टोटल माइनिंग के लिए 40 पोस्ट के लिए जॉब निकली हुई थी, मैकेनिकल के लिए 12 पोस्ट के लिए, इलेक्ट्रिकल 10 पोस्ट के लिए और माइन सर्वे के लिए 8 पोस्ट के लिए जॉब निकली हुई थी। तो दोस्तों, इसका एग्जाम भी मैकेनिकल वालों का 31 जनवरी को संपन्न हो चुका है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन में कितना कट ऑफ रह सकता है आपका और प्रीवियस ईयर में कितना कट ऑफ गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको ये सभी नॉलेज मिल सके और आपको यह अंदाज़ा लग सके कि आप कितने नंबर करके सेफ स्कोर पा सकते हैं और आपका सेकंड जो है सीबीटी के लिए आप तैयारी कर सकते हैं, सेकंड टीयर के लिए तैयारी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल पे तो तुरंत हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरीके से लेटेस्ट न्यूज़ और इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको प्रोवाइड होती रहें। ठीक है दोस्तों, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैकेनिकल का जो पोस्ट निकला हुआ था, मैकेनिकल के पोस्ट में टोटल जो है 12 वैकेंसी थी। ठीक है दोस्तों, 12 वैकेंसी थी केवल मैकेनिकल के पोस्ट के लिए। तो दोस्तों, इसका कट ऑफ भी उसी हिसाब से रहने वाला है। चूँकि आप जानते हैं कि यहाँ पे पेपर जो हुआ है तो पेपर में तीस चालीस नंबर इंग्लिश का क्वेश्चन पूछा गया था, 40 में अपना मैथ रीजनिंग था। तो दोस्तों टोटल 120 क्वेश्चंस थे इसमें। ठीक है दोस्तों, और एक क्वेश्चन से एक नंबर मिलने वाला था। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में अन्य जानकारी प्राप्त करेंगे कि आखिर इसका कट ऑफ कितना रहता रहने वाला। तो दोस्तों, पेपर कुछ हार्ड आया था, इंग्लिश का पेपर लोग बता रहे थे कि पेपर जो है कुछ हार्ड आया था। ठीक है दोस्तों, इंग्लिश का पेपर, चूँकि इंग्लिश का पेपर, इंग्लिश की तैयारी टेक्निकल स्टूडेंट्स उतना मन से भी नहीं करते हैं। ठीक है दोस्तों, और डिप्लोमा बेस के एग्ज़ाम में जो है मैथ और जो है रीजनिंग पे ही भरोसा करके जाते हैं। इंग्लिश जिसका बहुत बढ़िया रहता है वो अच्छा कर लेता है, लेकिन इंग्लिश को जो है, इंग्लिश यदि 40 नंबर का है तो उसमें लगभग 10 से 20 क्वेश्चन ही लोग अटेम्प्ट कर पाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में जानेंगे कि कट ऑफ कितना रह सकता है। चूँकि दोस्तों 12 पोस्ट है तो 12 पोस्ट के हिसाब से ही कट ऑफ रहने वाला है। कट ऑफ दोस्तों इसका, इसका जो है अनु चूँकि 120 नंबर का पेपर हुआ है, 120 नंबर के पेपर में इसका कट ऑफ नियर अबाउट दोस्तों 80 प्लस हो सकता है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों पोस्ट कम है, केवल 12 पोस्ट है। और दोस्तों आप जानते हैं अभी जो है नेशनल कोल का भी एग्ज़ाम हुआ था, कोल वालों का एग्ज़ाम भी हुआ था, तो उसमें जो कट ऑफ चला गया था वह 100 नंबर का पेपर हुआ था, उसमें कट ऑफ 80 चला गया था। 100 नंबर के पेपर में 80 कट ऑफ चला गया था और उसमें टीयर 1 ही हुआ था। ठीक है दोस्तों, इसमें टीयर 2 होने वाला है, इसलिए यहाँ पे 75 से 80 नियर अबाउट कट ऑफ रह सकता है फर्स्ट एग्जाम का। ठीक है दोस्तों, यदि आपका जो है नंबर 75 से 80 के बीच में आ रहा हो या उससे ऊपर आ रहा हो तो आप निश्चित तौर से टीयर 2 के लिए तैयारी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ, नई अपडेट के साथ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।